चाइना के बारे में बोलते हैं और हर कोई बोलता है चाइना में इतने अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर है, केवल बोल के होगा नहीं, हमें भी अपना इंफ्रास्ट्रक्चर उतना अच्छा बनाना पड़ेगा। आज फॉर्चुनेटली
नहीं, पर पहले की गवर्नमेंट जो थी वो तो ये माइंडसेट रखती थी कि अगर हम उसको अंडर डेवलप रखेंगे तो वो हमारी बेटर है सिक्योरिटी के लिए, क्योंकि वो जब इधर आएंगे इंडिया में तब वो पहुंच ही नहीं पाएंगे, उनको अच्छे रोड्स नहीं मिलेंगे। ये उनकी मेंटालिटी थी पहले की गवर्नमेंट।
बिल्कुल थी। मैं एक ब्रिज का आपको उदाहरण बताता हूँ। There is a place called Dhola Sadia.
Okay,
Dhola Sadia पे देश का सबसे लंबा ब्रिज बना, साढ़े नौ किलोमीटर का। कारगिल युद्ध के समय क्या हुआ, उस विंटर में पाकिस्तान के सोल्जर्स ने वो पोस्ट को ऑक्यूपाई करके रखा और टेररिस्ट को अंदर आने का मौका दिया। लोगों को हम सर्विस देना ये हमारे मंत्रालय की जिम्मेदारी है। इसके बाद कोई कंडीशनल सर्वे ट्रांसपोर्टर को करने की जरूरत नहीं है। हमारा मंत्रालय की जिम्मेदारी है सर्विस करना और हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को अप टू डेट रखना। जम्मू टू श्रीनगर लगभग पंद्रह टनल बन रहे हैं, उसमें से बारह टनल बन के रेडी है ऑलमोस्ट।
वाह वाह। नमस्ते वैभव जी, अम, आपका स्वागत है anvikshiki podcast पे।
नमस्कार।
बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ मैं, क्योंकि आज जो हमारे गेस्ट है Vaibhav Dange जी, ये कोई नेक्स्ट डोर गेस्ट नहीं है कि मुझे बस मन किया तो मैंने वैभव जी को बुला लिया। बहुत ही मुश्किल से इनका टाइम मिलता है। मैं अभी जो इंट्रोडक्शन देने वाला हूँ ना, आपको समझ जाएगा क्या है। So Vaibhav ji, Vaibhav ji is the man जिन्होंने Nitin Gadkari जी के साथ में जो काम किया और उसको जो इम्प्लीमेंट किए, जो हम इतने एम्बिशियस projects देखते हैं, Nitin Gadkari जी जो हमेशा इतने बेबाक तरीके से बोलते हैं हमारे सामने, वो जो प्रिंसिपली जिन्होंने एक्चुअली उसको इम्प्लीमेंट किया, एग्जीक्यूट किया, वो है Vaibhav Dange ji. So he is that kind of a personality. So we are so lucky कि आप आए और आज हमारे साथ है। तो इनका मैं एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे देता हूँ, अम, थोड़ा शॉर्टन कर रहा हूँ। From 2014 to 2019, Vaibhav ji was, um, private secretary to Minister of Road Transport, Highways and Shipping. And, um, from 2019 to recently, I think, uh, 2022 और December 21.
December 21।
So December 21 में ही इन्होंने रिजाइन किया है। He was the advisor to NHAI and MORTH, जो अभी मैंने कहा Minister of, uh, Road Transport, Highway and Shipping. तो ये मेरे ख्याल से काफ़ी है, बट मैं एक वापस, uh, और डिटेल बता देता हूँ। अम, रिसेंटली इन्होंने एक 15 पार्ट की series, 15 part series Discovery channel पे, अम, इंडिया के ऊपर की है, जिसका नाम है बिल्ड इंडिया। और इन्होंने दो बुक्स जो मुझे मालूम है, उससे ज़्यादा हो सकती है, बट दो बुक्स के नाम है building India, shaping the future and accelerating India, 7 years of Modi government. ये दो बुक्स की, अ, इन्होंने ऑथरिंग, ऑथरिंग की है। इसी के साथ अभी फ़िलहाल ये member of, uh, board of governors of I I am Nagpur है।
अभी मैं इनका इंट्रोडक्शन रोक रहा हूँ क्योंकि ये सिर्फ चलते जाएगा, चलते जाएगा, चलते जाएगा और हम अपने क्वेश्चन ही नहीं पूछ पाएंगे। So let's come to the main question जो सब वेट कर रहे हैं कि Nitin Gadkari जी के साथ काम करना कैसा था, how was it, थोड़ा बताइए उस बारे में।
सबसे पहले thank you सात्विक, आपने मुझे अपने podcast में बुलाया। I am really grateful और मुझे बहुत मज़ा आ रहा है आपके साथ बात करके। अ, जैसे आपने कहा और जितना एक्साइटेड आप है, प्रोबेबली उतना ही या उससे ज़्यादा एक्साइटेड मैं था जब मुझे Nitin Gadkari जी के साथ काम करने का मौका मिला। और 2014 से 19 के बीच में जब मैं उनका प्राइवेट सेक्रेटरी करके उनके मंत्रालय में काम कर रहा था, तो हम सब लोग गडकरी जी को बेबाक और आउट ऑफ बॉक्स आइडियाज़ और आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग के लिए जाने जाते हैं। तो मेरी अपॉइंटमेंट भी मंत्रालय में उसी उनके आउट ऑफ बॉक्स तरीके का एक हिस्सा था, क्योंकि एक कन्वेंशन रहा है कि मिनिस्टर के जो प्राइवेट सेक्रेटरी होते हैं वो सर्विंग आईएएस ऑफिसर्स या सर्विंग ऑफिसर्स होते हैं। तो मैं सरकार में पहला ऐसा व्यक्ति था जो सरकार में सर्विंग नहीं था, सर्विंग आईएएस ऑफिसर नहीं था, ब्यूरोक्रेट नहीं था। लेकिन उन्होंने कहा कि मैं कॉर्पोरेट में अपने करियर में हमेशा रहा हूँ, फिक्की में रहा हूँ, तो कॉर्पोरेट एक्सपीरियंस मेरा ज़्यादा था। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप मेरे साथ काम करो प्राइवेट सेक्रेटरी करके, और मुझे तो ये माननीय गडकरी जी का और प्रधानमंत्री ने उस बात की अनुमति दी। उन दोनों का बड़ा काफ़ी और आउट ऑफ बॉक्स और बड़ा बोल्ड डिसीजन था to bring in that fresh air in the governance probably I think, इसलिए उन्होंने कन्वेंशन को थोड़ा ब्रेक किया और uh, मुझे मौका मिला। And I really feel fortunate and blessed to work with a person like Mister Gadkari. वो केवल एक मंत्री या एक पॉलिटिशियन नहीं है, तो वो अपने आप में एक, uh, मैं मानता हूँ कि जीता जागता यूनिवर्सिटी है।
अच्छा,
वो एक जीती जागती यूनिवर्सिटी है उनके, क्योंकि कोई भी व्यक्ति अपने करियर में, whether it is politics, corporate, business, एक टीचर, एक स्पोर्ट्स पर्सन, कोई भी व्यक्ति अपने जीवन में cannot achieve the higher heights if he is not a good human being, if he is not passionate, if he doesn't have that skills, soft skills to run that are required in his profession. तो ऐसी सब खूबियाँ आपको एक व्यक्ति के नाते उनमें मिलेगी। और मैं इनको, उनको जीता जागता इंस्टीट्यूशन हमेशा इसलिए कहता हूँ क्योंकि मैं जब उनके साथ काम करता था तो हम जितनी तैयारी करके मीटिंग में उनके साथ जाते थे, वो हमेशा आउट ऑफ सिलेबस एक सवाल हमको पूछते थे और हमको हमेशा लगता था कि हम तैयारी में कम पड़े हैं। तो that eye to the you know fineness to every minute detail. और uh, पैशनेट टू वर्क, मतलब वो सुबह नौ बजे दिन का काम शुरू करते थे और रात को डेढ़ दो बजे भी वो उतने इंथुजियास्टिक होते थे।
ओके।
मुझे कई बार का अनुभव है कि रात को फ्लाइट लेके वो अगर कहीं ट्रैवल कर रहे हैं तो वो जेब में फ़्लाइट में काम लिखते थे छोटी डायरी में, और फ्लाइट से उतरते ही मुझे फ़ोन करते थे रात को साढ़े बारह बजे, बारह बजे, एक बजे, और वो रात को साढ़े बारह बजे भी उतने इंथुजियास्टिक होते थे काम बताने में, काम पूछने में, या सुबह सात बजे भी एयरपोर्ट जाते समय उतने इंथुजियास्टिक होते थे। तो कई बार हमको लगता था कि हमें नींद आ रही है, हम थक गए हैं, लेकिन उनकी एनर्जी लेवल्स देख के हमको लगता था कि आ, कैसे ये कर पाते हैं। बट मुझे लगता है ये ऐसी कई बातें, और I am sure कई सक्सेसफुल लोगों के लोग ऐसे ही शायद होते हैं, तभी वो इतने सक्सेसफुल लोग बनते हैं, और इसीलिए वो जो अचीव कर रहे हैं वो आज आज तक भारत में किसी ने अचीव नहीं कर पाया था।
एब्सोल्युटली, क्योंकि गडकरी जी का सिर्फ 2014 से रिकॉर्ड नहीं रहा है, जब वो मुंबई में भी थे एज महाराष्ट्र के जो स्टेट हाईवे के मिनिस्टर, तो सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड जो फ्लाईओवर जो आज बच्चे लोग, जो हम जैसे बच्चे हैं,
जी जी बिल्कुल। पचपन फ्लाईओवर मुंबई में उन्होंने अठारह महीने में बनाए थे।
अठारह महीने में बनाए थे, अगेंस्ट ऑल दी ऑड्स, उनके कुछ हिडन स्टोरीज है, तो उसके अगेंस्ट जाके that daredevilry he did. मैंने कुछ स्टोरी सुनी है, I know कि मैं आज रिकॉर्ड पे बोल नहीं सकता क्योंकि वो ऑथेंटिकेट कितनी हुई है वो नहीं मालूम, बट इतनी इंस्पायरिंग है। और uh, सिर्फ वही नहीं, जो सबसे बड़ा उनका जो एक चमकता हुआ सितारा है वो है बांद्रा वर्ली सी लिंक।
मुंबई, हाँ।
और फिर मुंबई पुणे एक्सप्रेस हाईवे तो डेफिनेटली उसमें तो कोई दोराया है ही नहीं, बट uh, क्योंकि बांद्रा वर्ली सी link I think during UPA के टाइम पे बनी, uh, मतलब कंप्लीट हुई,
हाँ हाँ बिल्कुल। काम काम सम, उसी समय शुरू हो गया था।
हाँ, बट उनको जो पूरा क्लियर क्लियर करके दिया सारे ऑब्स्ट्रक्शंस, वो तो गडकरी जी ने ही करके दिया था।
बिल्कुल बिल्कुल।
सो रिसेंटली भी उन्होंने एक podcast किया था कोई बड़े यूट्यूबर के साथ, तो उन्होंने जो अपने बारे में इतने हम्बल है, जैसे आपने कहा भी कि um, इतना आराम से वो अपनी बता रहे लाइफ कि जो पर्सन पार्लियामेंट में खड़े होके इतना बेबाकी से अपने टारगेट्स बता रहे हैं और अनमैच टारगेट्स, मतलब इतने एम्बिशियस कि हम सुनने में भी हमें इम्पॉसिबल लग रहा है, बट वो उसको करके दिखा रहे हैं वैसे टारगेट्स। और वो कह रहे हैं कि देखो भाई, मैं ये सोचता हूँ कि मैं क्या खाने वाला हूँ रात को, और वो अपनी जो एक लाइट लाइटर साइड दिखा रहे हैं, इतना हम्बलिंग था कि एक्चुअली में जैसे आपने अभी कहा कि इतने सीरियस और टुवर्ड्स द वर्क, सीरियस होना से ये नहीं होता है कि हमेशा मुंह बना के रखो और जोक नहीं मारो, but it's all about the dedication towards the work and getting the work done. And वो तो हमने हमेशा देखा ही है, एंड आपसे जब हम फर्स्ट हैंड सुन रहे तो बहुत अच्छा लग रहा है सुन के। सो let's move.
नहीं बिल्कुल, जैसे आपने बताया अ, उनके अ, ऐसे महाराष्ट्र में या, या मंत्री रहते समय दोनों उदाहरण मैं आपको बताऊंगा, being humble and being very focus.
Yes,
मैं कई बार एक्सपीरियंस किया हूँ, मैं उनके साथ काम करते समय, और मेरे जैसे बहुत लोगों ने एक्सपीरियंस किया है। हम रात को देर तक मीटिंग कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, उसके बाद वो खाने के लिए बैठ रहे हैं, तो पहला सवाल वो पूछते थे, अच्छा वैभव तुमने खाना खाया, आ जाओ मेरे साथ खाने के लिए बैठो। So such a senior person being so human to people around him, जैसे उन्होंने हमेशा इंस्ट्रक्शन हमें दिया था, और वो ये हमेशा कहते कि ये उनकी मदर से उन्होंने सीखा है। उन्होंने इंस्ट्रक्शन दिया था कि हमारे यहाँ जितने लोग काम करते हैं ऑफिस में, so whether it is a security guard और अ ड्राइवर और अ मिनिस्टर हिमसेल्फ, सबको खाना एक जैसा मिलना चाहिए।
ओके।
और सबको ऑफिस के समय या घर के शाम के लेर तक काम कर रहे हैं तो खाना वहाँ अवेलेबल होना चाहिए। अब ये प्रिंसिपल है ह्यूमननेस का, हम्बलनेस का और बहुत सिंपलनेस का कि ह्यूमन को ह्यूमन की तरह कंसिडर करना। और मुझे लगता है इन्हीं चीज़ों के कारण आज जो पूरे देश में लोग कहते हैं कि हर कोई उनका दोस्त है, वो ह्यूमन टच जो उनके बिहेवियर में है, ह्यूमननेस जो मानवीय आधार जो है बातचीत का, बिहेवियर का, वो एक बहुत बड़ा फैक्टर है उनके सब जगह दोस्ती होने का या सबसे दोस्ती करने का। Not differentiating individual because of his colour, caste, creed और sex is something which we all see as a principle, but bringing that principle in practice is very difficult, which he has probably successfully done.
Yes, क्योंकि हम सिर्फ बुक्स में पढ़ते हैं, बट जब टाइम आता है तो सबसे पहले हमें अपने कम्युनिटी के लोग या हमारे ट्रस्टेड लोग ध्यान आते हैं। बट जैसे आपने कहा अभी, एब्सोल्युटली जस्ट अमेजिंग। इसलिए तो इनके ऊपर कभी-कभी ऐसे गलत आरोप लग जाते हैं कि uh, ये कोई अपोजिट अपोजिशन के लीडर के साथ अगर डिनर लंच कर रहे हैं तो लोग उसको कुछ और समझ लेते हैं, जबकि वो उनकी एक सबके साथ जो दोस्ती है बस उसी का एक पार्ट है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन जो मेरा थोड़ा सा ऑब्वियस है या नहीं है वो तो मुझे पता नहीं, मेरे लिए ज़रूर है कि आप infrastructure is not only highways और रोड्स बनाना और ब्रिजेस बनाना, हाई इंफ्रास्ट्रक्चर इज़ ऑल्सो कि कभी सॉफ्टवेयर वाले uh, या पेमेंट गेटवेज एक्सेट्रा एक्सेट्रा, जैसे यूपीआई एक टाइप का पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर है। तो आपने ये, हम जब इंफ्रास्ट्रक्चर कहते हैं तब वो सारा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होता, बट आपने इन दिस इंफ्रास्ट्रक्चर डोमेन आपने क्या-क्या चीज़ में काम किया है?
जैसे आपने कहा, मैं उनका प्राइवेट सेक्रेटरी होने के नाते इंफ्रास्ट्रक्चर खास करके हाईवेज़ के वेरियस एस्पेक्ट्स पे हमें काम करने का मौका मिला। प्राइमरीली मिनिस्टर का रोल होता है पॉलिसी मेकिंग में और पॉलिसी डिज़ाइनिंग में, और उसमें बहुत अच्छा मुझे उनके साथ काम करने का मौका मिला। साथ ही साथ उनका हमेशा फोकस ये रहा है एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने में। And he has been always, मुझे याद है उनके वाक्य, Mechanization, modernization, innovation and bringing in new technologies, new construction practices, new construction methodologies, ये उनका हमेशा फोकस एरिया रहता था। हर मीटिंग में ये पाँच छः चीज़ें हमको हमेशा कहते थे। तो मुझे इन ऐसी कुछ चीज़ों पर बहुत अलग यूनिक काम करने के का उनके साथ मौका मिला। जैसे आज आप सब लोग, हम सब लोग ट्रैवल करते हैं तो टोल प्लाजाज पे आजकल आपको कैश पेमेंट नहीं करना पड़ता है।
यस,
आप फास्टैग, हम सब लोगों ने एक्सपीरियंस किया है, टोल प्लाजा पे हमारे गाड़ी में शील्ड पे FASTag R F I D is the technology that we use for electronic tolling, और वो गेट अपने आप ओपन होता है और यू कैन पास ऑन। उसके कारण लोगों का बहुत टाइम कम हुआ। पहले जहाँ दस-दस मिनट एक टोल प्लाजा पे रखता, लगता था, अभी लेस देन टेन सेकंड में a transaction can happen and people can pass on. The target is to bring that down to less than six second.
Okay,
वो आज हो रहा है, बहुत आसानी से हो रहा है, बहुत सरलता से हो रहा है। ये इलेक्ट्रॉनिक टोलिंग सिस्टम जो है, इसके आने का लोगों को कितना फ़ायदा हुआ, लोगों की परेशानी कितनी कम हुई, बट उसके कई एस्पेक्ट है जो लोगों को पता नहीं होते। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर आप दिल्ली से मुंबई का हमने एक पायलट स्टडी किया था, दिल्ली से मुंबई के बीच में अगर बारह टोल प्लाजा पे एक ट्रक रुकता है और हर जगह अगर उसको दस मिनट लगता है, तो वो लगभग दो घंटा उसको आइडल टोल प्लाजा पे खड़ा रहना पड़ता है, और दो घंटा वो इंजन चलता है, दो घंटा वो फ्यूल बर्न होता है, दो घंटा वो पोल्यूशन बढ़ाता है, दो घंटा हम इंपोर्टेड फ्यूल को वेस्ट करते हैं, जिसके लिए हमें डॉलर में पैसा देना पड़ता है। दुनिया भर में लड़ाई होती है फ्यूल की, और वो हम बर्बाद कर रहे हैं फॉर हम, फॉर our inefficiency. तो electronic tolling is not only about convenience of the people, it is also, it has also as a socio economic impact on the whole economy, on the whole society. Similarly हमारे टोल प्लाजा में जब इलेक्ट्रॉनिक टोलिंग हो गया, आज हमारे देश में सत्तानवे परसेंट टोल जो है वो इलेक्ट्रॉनिकली हम कलेक्ट कर रहे हैं। उसका इम्पैक्ट ये हुआ कि चार साल में हमारा टोल कलेक्शन डबल हुआ। तो हमारे देश में जो लीकेजेस थे, इमेजिन करिए चार साल में टोल डबल हुआ, इसका मतलब पहले पच्चीस तीस परसेंट टोल हमारा लीकेजेस में जाता था, करप्शन था, वो करप्शन रुक गया इस देश में।
करप्शन।
तो amount of money available for with the government to implement in new projects, नए नए प्रोजेक्ट्स बनाने में, सड़क बनाने में, ब्रिजेस बनाने में, टनल बनाने में, एक्सप्रेसवे बनाने में, यही पैसा तो लगेगा ना। तो देश की एफिशिएंसी कितनी बढ़ी, कॉम्पिटिटिवनेस कितना बढ़ा। अगर हमारे देश में कहीं किसी राजस्थान में, गुजरात में, उत्तर प्रदेश में कहीं कोई, कोई प्रोडक्ट बना रहा है, कोई हैंडीक्राफ्ट बना रहा है, कोई मशीन बना रहा है, कोई कपड़े बना रहा है, फार्मेसी बना रहा है, उसको हमको दुनिया में एक्सपोर्ट करना है। अगर हमें दिल्ली से मुंबई जाने में अड़तालीस घंटा लगेगा, बहत्तर घंटा लगेगा, टोल में उसको दो दो घंटा रुकना पड़ेगा, तो उसकी एफिशिएंसी, क्योंकि इन्वेंट्री कॉस्ट बढ़ेगी, वो लेट पहुंचेगा पोर्ट पे, पोर्ट में लेट पहुंचेगा तो उतने ज़्यादा दिन पहले उसको काम करना पड़ेगा, सो उतनी इन्वेंट्री बढ़ेगी, सो बिजनेस का कॉम्पिटिटिवनेस कितना हमारा, अ, कम हो जाता है। तो हम चाहते हैं कि हमारी इंडस्ट्री ग्लोबली कॉम्पीट करे, हमारे बिजनेसेस ग्लोबली कॉम्पीट करे। वहाँ तो एक एक पैसा मायने रखता है, एक एक मिनट मायने रखता है।
तो ये सब एस्पेक्ट जो है, ये लार्जर पिक्चर देखकर ऐसे कई चीज़ों में मुझे I was fortunate enough to work with him. मैं एक और एग्जांपल आपको बताता हूँ।
प्लीज.
अ, मुझे याद है एक कॉन्फ्रेंस चल रही थी और उस कॉन्फ्रेंस में लॉजिस्टिक्स पर ही कॉन्फ्रेंस थी और मंत्री जी ने, उन्होंने, गडकरी जी ने अपना भाषण देने के बाद कुछ क्वेश्चन आंसर्स थे। तो one gentleman stood up and said, sir I want to ask you a question. तो उन्होंने कहा, सर मैं भेल का चेयरमैन हूँ और मैं एक सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ।
BHEL is B H A.
B H E L, Bharat Heavy Electricals Limited.
Yes.
तो उन्होंने कहा, सर हमारा, मैं, हम बड़ी मशीनरीज बनाते हैं, हाई साइज, ओवर साइज और ओवर डायमेंशन मशीनरीज बनाते हैं, पावर प्लांट्स बनाते हैं, इंजन्स बनाते हैं, और जब हमारे यहाँ से वो बना के हम किसी प्लांट या मशीनरी को वहाँ कमीशनिंग के लिए ले जाते हैं साइट पर, तो जितना टाइम हमें बनाने में लगता है लगभग उतना ही टाइम हमें वहाँ ट्रांसपोर्ट करने में लगता है।
Wow.
तो मंत्री जी ने कहा ऐसा क्यों होता है? तो उन्होंने कहा सर सॉरी सर, लेकिन ये आपके मंत्रालय के कारण होता है। तो ही वॉज टेकन अबैक। आपने देखा होगा सड़क पे कई बार आप जब हम ट्रैवल करते हैं तो आपको पचास चक्के, साठ व्हील्स, सत्तर व्हील्स के ट्रेलर्स दिखते हैं, जिसमें बड़ी बड़ी ओवर साइज और ओवर डायमेंशन मशीनरी ले जाते हैं। पावर प्लांट्स होते हैं या टर्बाइंस होते हैं या विंड मिल के ब्लेड्स होते हैं या ऐसी चीज़ें, उसको कहते हैं O D C and O W C, over dimensional cargo और ओवरवेट कार्गो।
Right. ओके.
ऐसा कार्गो मूव करने के लिए साइज उसकी बड़ी होती है तो डिफिकल्टीज होती है। तो जब मंत्री जी वापस आए तो उन्होंने हमको कहा कि ये क्या है पता करो, ऐसा क्यों होता है। So we started deep diving. तो हमें पता चला कि हमारे मंत्रालय से कोई भी इस प्रकार का सामान अगर मूव करना होता है तो हाईवे मंत्रालय से लोगों को परमिशन लेना होता है, क्योंकि जिस ब्रिज में से वो इतना high dimensional high weight cargo जा रहा है, ओवरवेट कार्गो जा रहा है, उससे उस ब्रिज को या उस टनल को कोई नुकसान तो नहीं हो रहा है, ये चेक करना ज़रूरी होता है। अदरवाइज कोई ऐसा कार्गो गया और ब्रिज कोलैप्स हुआ तो नुकसान हो सकता है।
Right.
आइडिया अच्छा है, लेकिन उसकी परमिशन प्रोसेस इतनी लंबी थी कि जो ये सामान ले जा रहा होगा, he was suppose to do a conditional survey of that bridge and submit that report to the ministry and take then take the approval. तो जब हमने डीप डाइव करके ये सारी जानकारी मंत्री जी को दी, उन्होंने कहा नथिंग डूइंग, लोगों को हम सर्विस देना ये हमारे मंत्रालय की जिम्मेदारी है, इसके बाद कोई कंडीशनल सर्वे ट्रांसपोर्टर को करने की ज़रूरत नहीं है। हमारा मंत्रालय की जिम्मेदारी है सर्विस करना और हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को अप टू डेट रखना। और सारी अप्रूवल प्रोसेस हमने ऑनलाइन की और बहत्तर घंटे में लोगों को अप्रूवल मिलने लगा, जिसको पहले तीन तीन चार चार महीने अप्रूवल के लिए लगता था।
और उसके पहले कितना टाइम? 3 से 4 महीना। वाह।
तो ऐसी छोटी छोटी sensitivity towards people's problem was the driving force of the minister, and then that, that he used to express time and again with everybody of us.
ये आपने बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट छेड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट की तरफ, क्योंकि हमें तो लगता है कि रोड बनती है तो रोड में तो डांबर बिछाया, लैंड एक्वायर किया, ला डांबर बिछाया, उस पर एक लेयर गया, दूसरा लेयर गया, फिर लास्ट में फाइनल लेयर गया।
हम तो उतना ही सोचते हैं क्योंकि हमें तो वीडियो में भी उतना ही दिखता है, पर इसके पीछे की ये सारी कहानियाँ जो आप कह रहे हैं, ये बड़ा फ्रेश पर्सपेक्टिव है।
मैं आपको इसी से कंटिन्यूशन में एक और उदाहरण बताता हूँ। मेरी, आपने मेरे इंट्रोडक्शन में बताया, मैंने एक बुक लिखी है बिल्डिंग ब्रिजेस।
यस।
ये बुक हमने लिखी जब हमने ये सर्वे किया और लोगों को परमिशन की ऑनलाइन सिस्टम की, तब हमें पता चला कि हमारे देश में कितने ब्रिजेस है नेशनल हाईवे पे, इसका कोई डेटाबेस नहीं था हमारे मंत्रालय में उपलब्ध, पता ही नहीं था कितना ब्रिजेस है।
अच्छा, हमें पता ही नहीं कितने ब्रिजेस है।
तो हमने एक Indian bridge management system develop की, जो एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बना जहां हर स्ट्रक्चर का उसका socio economic, structural design, pictures, video, उसकी लॉन्गिट्यूड, लॉटिट्यूड, उसकी अदर इंफॉर्मेशन, टेक्निकल इंफॉर्मेशन, उसके स्ट्रक्चरल हेल्थ, इसकी सारी जानकारी इकट्ठा की गई, जिस प्लेटफॉर्म के कारण उसका management of our asset become much more easy. क्योंकि जैसे जैसे हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है, हमारे एसेट्स को मैनेज करना ये भी हमारी एक जिम्मेदारी है, क्योंकि ये नेशनल एसेट्स है।
राइट।
सड़क है, ब्रिज है, आज सीलिंग है, सीलिंग को अगर मेंटेन नहीं करेंगे तो दस साल बाद खराब हो जाएगा।
हाँ जी।
तो ऐसी सब बातों के लिए हमारे पास सिस्टम्स इवॉल्व करना, तो वो किताब वही जो इंडियन ब्रिज मैनेजमेंट सिस्टम हमने डेवलप की, उसकी कहानी पर आधारित वो किताब है।
Okay, this is just a different kind of, मतलब मैंने कभी सोचा नहीं था कि ये पार्ट भी आता है, क्योंकि एक natural day to day life में हम तो बस ये सोचते हैं कि देखो भाई खोदा, पिलर आया, ब्रिजेस हो गए, काम खत्म, बट उसके पीछे की क्या क्या कहानी होती है वो तो आपसे आज पता चल रही है। अम, आपने और क्या क्या चीज़ों में, क्योंकि अ, हमने जो मे, मे, मेगा प्रोजेक्ट्स है, अ, जो एक्सप्रेस वेज है, स्पेशली जो सबसे बड़ा अ, जो सितारा है वो है दिल्ली मुंबई हाईवे।
अब जैसे दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का आपको मैं बताता हूँ। जब दिल्ली मुंबई की एफिशिएंसी बढ़ाने की बात आई तो एक नया एक्सप्रेसवे या एग्जिस्टिंग इस रूट को और एफिशिएंट बनाने की बात हुई। देर वर लिमिटेशंस, क्योंकि एग्जिस्टिंग हाईवे को आप कितना बड़ा करेंगे, कितना एफिशिएंटली करेंगे। दूसरा, ट्रैफिक निरंतर हमारे देश में बढ़ रहा है, एक लाख डेढ़ लाख गाड़ियाँ रोज एक सड़क पे जाती है, बड़े बड़े सड़कों पे जाती है।
हम्म।
तो हमने थोड़ा आउट ऑफ बॉक्स सोचा और हमने सोचा हम क्यों ना ग्रीनफील्ड अलाइनमेंट बनाएं। ग्रीनफील्ड अलाइनमेंट बनाने में उसको थोड़ा बैकवर्ड रीजन से ले जाए ताकि डेवलपमेंट उस रीजन में भी जाए। तो ये पूरा दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे बैकवर्ड एरिया से गया है। हरियाणा, मध्य प्रदेश, गुजरात, इन सारे राज्यों से बैकवर्ड रीजन जहां डेवलपमेंट नहीं पहुंचा था, ऐसे एरिया से उस हाईवे को हमने ले गए। उसका दूसरा इकोनॉमिक सेंस क्या बना कि लैंड एक्विजिशन कॉस्ट बहुत कम हो गई सरकार की।
हाँ जी।
सरकार ने साठ हजार करोड़ रुपए बचाया है लैंड एक्विजिशन में।
क्या बात कर रहे हैं।
इतने माइंड बॉगलिंग फिगर्स है, सामान्य रूप से जनता को ये पता नहीं होता है। पॉलिटिकल करप्शन की देश में बात होती है, जिस सरकार ने केवल लैंड एक्विजिशन में साठ हजार करोड़ बनाया है, बचाया है, उसको आप क्या कहेंगे? तो ऐसे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स है जिसको थोड़ा आउट ऑफ बॉक्स सरकार ने सोचा। आज दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे पे आप मध्य प्रदेश तक का दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे शुरू हो गया है। अभी दो दिन पहले ही माननीय प्रधानमंत्री ने मध्य प्रदेश सेक्शन का डेडिकेशन किया टू द नेशन. आप कभी जाकर देखिए दिल्ली से रतलाम तक उस रूट पे, you will, I can challenge you, That highway is comparable to any highway in the world.
तो अभी
दुनिया का कोई ऐसा हाईवे नहीं होगा जिससे हमारा खराब होगा। We will be either equal to और better than the world's any expressway in terms of systems, quality, safety standards, mechanisms, intelligent traffic management systems, online monitoring, camera monitoring, speed monitoring, safety, uh, structural monitoring, safety of the travelers, uh, evacuations, trauma centers, ambulance services, fuel services, wayside amenities, each and every aspect of expressway.
वाह वाह, क्योंकि अभी मुंबई तक आना बाकी है तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ मैं कि जब ये आएगा और काफ़ी जल्दी होने ही वाला है वो भी आ, हमारा सपना पूरा। आ, मुझे एक हमेशा से क्यूरोसिटी रही है, ये मैं थोड़ा सा आउट ऑफ द लाइन जा रहा हूँ, बट हम मैं मैं हमेशा देखो जब मैं गुजरात में रहता हूँ, स्पेशली कच्छ एरियाज़ में, I know उधर पोर्ट्स है तो रोड्स बहुत अच्छे हैं, पर उधर के रोड्स में और एक जनरल इवन मुंबई पुणे एक्सप्रेस पे एक टाइम पे बहुत अच्छा रोड हुआ करता था, आज शायद वो एक नॉर्मल एवरेज रोड ही हो गया बिकॉज इंडिया की स्टैंडर्ड ही इतनी बढ़ गई है। ये महाराष्ट्र और गुजरात जो नेबरिंग स्टेट है, जो एक टाइम पे एक ही स्टेट हुआ करती थी, तो ये क्यों इतना बड़ा डिफरेंस है? इसमें गवर्नमेंट का रोल है कि आ, क्योंकि नेशनल हाईवे तो नेशनल हाईवे।
नहीं, अभी आप नेशनल हाईवे में कहीं भी जाएंगे तो आपको लगभग सिमिलर क्वालिटी की रोड्स मिलेंगी। थोड़ा इम्पैक्ट वेदर, जियोग्राफी, वहाँ की geo nature of the land, soil, ये सारे फैक्टर काम करते हैं। Amount of rain the area receives, ये सारे फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं सड़क में। और जैसे बोला जाता है पानी और बिटुमिन का तो एकदम सांप नेवले का बैर है, तो जहाँ बारिश ज़्यादा होती है वहाँ ये इम्पैक्ट ज़्यादा आता ही है। और इसलिए कई जगह सीमेंट रोड का भी एक्सपेरिमेंट किया जाता है जहाँ बारिश ज़्यादा है।
ओके,
But and keeping the as it is equally important to build the infrastructure and build the world class infrastructure, it is equally important to maintain that infrastructure. और मुझे लगता है वो वर्क कल्चर हमारे देश में धीरे धीरे इंप्रूव हो रहा है।
एब्सोल्युटली,
उसके लिए काफ़ी सारे स्ट्रक्चरल चेंजेस हमने the way projects are implemented उसमें किया है। जैसे अब सारे प्रोजेक्ट्स में दस साल की लाइबिलिटी कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर होती है जो सड़क बनाता है।
ओके,
कहीं पाँच साल है, कहीं सात साल है, कहीं दस साल है, which adds to the component of maintenance of the infrastructure. वो बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम एक बार बना देंगे लेकिन हम घर भी बनाते हैं तो तीन साल बाद हमें पेंट करना पड़ता है।
हाँ जी,
हर दिवाली पे हम लोग क्लीनिंग करते हैं, महाराष्ट्र गुजरात में परंपरा है कि दिवाली के पहले हम क्लीनिंग करते हैं, तो हमारी शरीर को भी मेंटेनेंस की ज़रूरत होती है।
राइट,
तो ये सारा इंफ्रास्ट्रक्चर इतना बड़ा एसेट है, उसको मेंटेन करना ज़रूरी है। तो वो हमारे सिस्टम्स में हम अगर इनकॉर्पोरेट करेंगे तो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर बेटर मेंटेन्ड होंगे। और मुझे लगता है वो चेंजेस लाना ज़रूरी है ताकि लोग आएंगे जाएंगे, लेकिन बनाया हुआ इंफ्रास्ट्रक्चर देश की अपनी संपत्ति है, उसको अच्छा बनाए रखने के लिए सिस्टमेटिक involvement of structural involvement of system is very important.
अ, ये अ, बहुत ही ज़्यादा कॉमन आई थिंक एक ऑब्जर्वेशन है कि इंडिया अ, किसी चीज़ में पीछे नहीं है बनाने के लिए, बट मेंटेन करने में हमेशा पीछे रही है, जो आई थिंक अभी धीरे धीरे चेंज होगा। अ, कि आपने कहा कि तो ये फास्टैग वाला चीज़, हम मुंबई में रहते हैं, हम मुंबई के बाहर भी जाते हैं, हमें ये टेन सेकेंड्स वाला एक्सपीरियंस अभी तक तो हुआ नहीं है एक्सेप्ट वन और टू प्लेसेस। तो अ, इसका एक्चुअल में क्या अ, मतलब रहा है कि
स्लोली सब जगह इम्प्रूव हो रहा है। अनफॉर्चुनेटली आप जिस शहर में रहते हैं वहाँ सबसे ज़्यादा गाड़ियाँ है और वहाँ निकलते समय beyond capacity, there is a serious need of capacity augmentation on those areas, तो इसलिए वो एक फैक्टर है ही है। लेकिन स्लोली uh, सारी जगह every passing days there is a improvement happening, by every passing day there is a improvement happening. और मैं आपको बिल्कुल विदाउट बीइंग ऑफेंडेड सजेस्ट करूँगा कि आप एक बार एक्सपीरियंस करिए कुछ टोल प्लाजाज पे और आप एक्चुअल कैलकुलेट करिए, आपको महसूस होगा कि धीरे धीरे टाइम बहुत कम होते जा रहा है।
यस, टाइम तो कम है,
हाँ, आइडियली दस सेकंड तक शायद कुछ टोल प्लाजाज में नहीं पहुँचा होगा, लेकिन I am sure कि आने वाले दिनों में बहुत जल्द पहुँच जाएगा।
नहीं होगा, हाँ। यस, डेफिनेटली।
और अब तो केवल फास्टैग नहीं, अब तो इस देश में जीपीएस बेस्ड टोलिंग की बात हो रही है, so that we are able to remove all barriers on the roads.
हाँ जी।
There will be no toll barrier. आपकी गाड़ी में स्मार्टफोन या एक ऑनबोर्ड डिवाइस लगा के जीपीएस के थ्रू टोलिंग होगा। सो उसके दो फायदे हैं यूजर्स को। अभी हम जहाँ एंटर करते हैं और जहाँ एग्जिट करते हैं उतने पूरे एरिया का टोल देते हैं, कई बार हमें ज़्यादा टोल देना पड़ता है।
हाँ जी। हाँ।
बट जीपीएस बेस्ड टोलिंग आएगा तो you pay as you travel, आपने जितना लेंथ ट्रैवल किया उतने का ही टोल आपको देना है।
हम्म।
तो मोमेंट आपकी गाड़ी नेशनल हाईवे पे एंटर करती है, GPS will identify the location that it has entered the national highway, it will start calculating the meter, और जैसे ही आप एग्जिट करेंगे टोल मीटर से बंद होगा, उतना पैसा आपके वॉलेट से डिडक्ट हुआ हो जाएगा। So the larger objective that in few years there should be barrier free movement in our country, ताकि दस सेकंड क्या टोल बैरियर ही ना रहे। लेकिन उसमें लोगों के कल्चरल डिफरेंस, कल्चरल इंप्रूवमेंट की भी, बिहेवियरल इंप्रूवमेंट की भी बहुत ज़रूरत है, क्योंकि अगर हम बैरियर हटाएँगे और लोग पैसा नहीं देंगे तो उनको कैसे पकड़ेंगे सरकार। तो हम चाहते हैं कि लोग voluntarily through the proper legitimate mechanisms toll दे, जितना बनता है उतना दे और यूज़ करे, क्योंकि अच्छी सर्विस के लिए लोग टोल देंगे तो उनको अच्छी सर्विस और ज़्यादा मिलेगी।
I am really excited for this thing to get implemented.
आपने ये बहुत अच्छी बात कही कि लोग खुद ऑनेस्ट होने चाहिए एंड उसको इम्प्लीमेंट करने में सक्सेसफुल होना भी बहुत बड़ी बात होगी जब लोग उसको इम्प्लीमेंट करने देंगे, क्योंकि अगर कोई करप्ट है तो उसको पैसा भी जो दे रहा है वो भी तो उसमें सहभागी है।
बिल्कुल,
अ,
जैसे हम कहते हैं, हम जब दूसरे की तरफ उंगली दिखाते हैं तो तीन उंगली हमारे तरफ होती है।
हाँ, yes yes yes, so absolutely true. मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन था इस बारे में कि ये आई थिंक क्लब्ड क्वेश्चन है, ये सारे जो बड़े-बड़े एम्बिशियस projects थे इनमें आपकी क्या चैलेंजेस रही मेजरली इम्प्लीमेंट करने के लिए? और दूसरा, अ, I think North East sector जो अभी ध्यान दिया जा रहा है infrastructure, road infrastructure, highway infrastructure पे, तो, अ, क्योंकि वो टेरेन ही इतना, अ, डिफिकल्ट है, तो इन दोनों में आपकी चैलेंजेस क्या रही?
See, most of the infrastructure जो डिले होते हैं या जिनमें चैलेंजेस होते हैं, उसमें प्राइमरीली चैलेंजेस होता है लैंड एक्विजिशन या various approvals from various ministries, चाहे वो एनवायरनमेंट के क्लियरेंसेस हो, फॉरेस्ट के क्लियरेंसेस हो, चाहे रेलवे से ब्रिज बनाने के क्लियरेंसेस हो, ऐसे बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं। तो biggest aspect is to have a proper coordination amongst the different stakeholders, और वो मुझे लगता है सबसे बड़ा इशू होता है। सरकार में अनफॉर्चुनेटली क्या होता है कि दो लोग आपस में कोऑपरेशन और कम्युनिकेशन बहुत कम करते हैं, तो वो एक इनिशिएटिव की आवश्यकता होती है उसमें। आज लैंड एक्विजिशन में सरकार ने एक बहुत बड़ा बोल्ड स्टेप लेकर लैंड एक्विजिशन का कॉम्पेंसेशन लोगों को बहुत लेजिटिमेट कॉम्पेंसेशन दिया, मार्केट फ्रेंडली कॉम्पेंसेशन दिया, उस और प्रोसेसेस को सिंप्लीफाई किया। पेमेंट जो है लैंड एक्विजिशन का सीधा लोगों के अकाउंट में जाने लगा through the direct benefit scheme.
हम्म।
उसका इम्पैक्ट ये हुआ कि लोग आज वॉलेंटरली लैंड देने के लिए तैयार हैं। लोग अपनी लैंड का उनको एक लेजिटिमेट कॉम्पेंसेशन मिल रहा है, सो they are happy,
जब बिचौलिए हट गए तो उनका ट्रस्ट भी बढ़ गया कि पैसा तो आ ही जाएगा इसलिए दे दो लैंड।
और टाइमली मिला, जहाँ पेमेंट देने में डिले हुआ वहाँ इंटरेस्ट मिला।
हाँ जी।
तो इन सब चीज़ों के कारण लोगों को एक विश्वास बना कि हम हमारी लैंड अच्छे काम में जा रही है और उसका हमें एक मीनिंगफुल लेजिटिमेट कॉम्पेंसेशन मिल रहा है। उसका इम्पैक्ट ये हुआ कि लोगों ने देना शुरू कर दिया। सिमिलरली जैसे मैंने ब्रिजेस का बताया, रेलवे और मंत्रालय के बीच में कोऑर्डिनेशन बनाने के लिए एक पोर्टल बनाया गया, डिजाइंस को स्टैंडर्डाइज किया गया, उसके कारण प्रोसेसेस सिंप्लीफाई हो गई, फास्टर हो गई। एक इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रुप बना जिसके, जिसको गडकरी जी हेड करते थे, जिसमें कई inter departmental inter ministerial issues को रिजॉल्व करने के लिए वो ग्रुप बना, ताकि सारे मिनिस्टर्स इकट्ठा बैठते थे, इश्यूज को रिजॉल्व करते। तो किसी भी बात की सक्सेस में सबसे इंपॉर्टेंट होता है कंटिन्यूस फॉलोअप और पैशनेटली लगातार every day, day in and day out वो करना।
हम्म।
So whether it is sports, whether it is business, whether it is studies, whether it is anything. आप यूट्यूबर है, आप अगर रोज नया नया यूट्यूब पे कोई मटेरियल नहीं डालोगे तो आपके व्यूअर्स बने नहीं रहेंगे आपके चैनल पे, वो किसी और जगह जाएंगे।
हाँ जी।
आप doing things day in and day out consistently again and again 365 days is something that is very important. और तभी चीज़ें आगे बढ़ती है, तभी चीज़ें रिजॉल्व होती है, तभी नए नए चीज़ों को हम अचीव कर सकते हैं।
एंड, uh, North East में आपने क्या चाहा? Uh,
आपने बिल्कुल सही बताया, North East हमारे देश का ऐसा इलाका था कि जहां इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बैडली नीडेड था, लेकिन बहुत ज़्यादा लैक्यूना था। There was a tremendous amount of infrastructure deficit. मैं आपको एक छोटा उदाहरण बताऊंगा। ब्रह्मपुत्रा रिवर हम सब जानते हैं, उसको नदियों की का समुंदर ही माना जा सका।
हाँ जी।
तो ब्रह्मपुत्रा पे 2014 तक दो ब्रिजेस थे, पिछले आठ साल में छह ब्रिजेस बने हैं।
ओके।
Amount of infrastructure that has been added on that. मैं एक ब्रिज का आपको उदाहरण बताता हूँ। There is a place called Dhola Sadiya.
Okay.
Dhola Sadiya पे देश का सबसे लंबा ब्रिज बना, साढ़े नौ किलोमीटर का। मतलब वो ब्रिज ऐसा है कि अगर सर्दियों के दिनों में आप जाओगे और इस तरफ से चलना शुरू करोगे एक तरफ से, तो दूसरी तरफ का एंड आपको दिखेगा नहीं, क्योंकि सारा केवल फॉग होगा और आप you are just entering into fog.
वाह।
आप यूट्यूब पे गूगल करोगे तो आपको धोला सादिया ब्रिज का वीडियो मिलेगा। उसका नाम दिया गया है आज भूपेन हजारिका, उसको महासेतु बोलते हैं। इतना बड़ा वो ब्रिज है। उस एक ब्रिज बनने के कारण distance between Assam and Arunachal has come down by 165 kilometres.
ओके। और डिस्टेंस टोटल कितना था?
The distance of the bridge is nine and half kilometre.
सिर्फ nine and half kilometres bridge बना था।
एक सौ पैंसठ किलोमीटर का साढ़े नौ किलोमीटर ब्रिज हो गया, क्योंकि बीच में ब्रह्मपुत्रा थी। और लोगों को आठ घंटे लगते थे जो आज पंद्रह मिनट में हो रहा है।
क्या बात कर रहे हैं?
डेढ़ लाख करोड़ के काम North East में हो रहा है, अनइमेजिनेबल है। आज North East के हर स्टेट में, हर स्टेट के हेडक्वार्टर में नेशनल हाईवे पहुंचा है। एक नया ब्रिज ओपन हुआ है जिसके कारण त्रिपुरा और बांग्लादेश की कनेक्टिविटी इंप्रूव हो गई है, क्योंकि त्रिपुरा बिल्कुल फार ईस्ट पर है, बांग्लादेश से लगा हुआ है। वहाँ के लोगों को बांग्लादेश का मार्केट ज़्यादा नज़दीक है।
अच्छा।
अब उसके माध्यम से हमारे देश का एक्सपोर्ट अगर बांग्लादेश भेजना है तो हमें कनेक्टिविटी वहाँ इंप्रूव करनी पड़ेगी। North East की कनेक्टिविटी इतनी इंप्रूव हो रही है कि बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, इन्होंने इकट्ठा मिलकर आपस में अब बस सर्विस शुरू की है। ढाका से बस निकलती है, वाया वेस्ट बंगाल काठमांडू जाती है।
वाह।
आज एक ट्रांसनेशनल हाईवे बन रहा है जो इंडिया से निकलकर बांग्लादेश, भूटान, म्यांमार होता हुआ थाईलैंड तक जाने की बात हो रही है।
तो आने वाले दिनों में हम
वो भी मेरे ख्याल से ज़्यादा टाइम नहीं है कंप्लीट होने।
ज़्यादा टाइम नहीं है, आने वाले दो चार साल में हम इंडिया से निकलकर बाय रोड थाईलैंड तक पहुंच सकते
सो बैंकॉक की जो ट्रिप होगी अब वो रोड ट्रिप होगी।
हैं, रोड ट्रिप हो सकती है, एक्साइटिंग रोड ट्रिप।
वाह,
तो इतना मेजर काम North East में हो रहा है। आप you name a state, Meghalaya, Manipur, Nagaland, Sikkim, Arunachal Pradesh, Assam, you name a state, और हर स्टेट में इतना tremendous transformation into the physical infrastructure is happening, जो अनइमेजिनेबल था, जो 75 साल में हुआ उससे कई गुना 10 साल में हो रहा है।
You are right, क्योंकि बहुत सारे न्यूज़ हम देखते हैं, स्पेशली उसमें ऐसा आता है कि पहली बार ट्रेन आई North East में, अ, अरुणाचल में रिसेंटली एक ऐसा मोटरेबल रोड बना जो पहली बार उधर अ, बन रहा था।
बिल्कुल,
पहले तो कच्चे रास्ते थे और रोड ही, मतलब लोग तो जाना ही नहीं पसंद करते थे, या फिर वो जगह पे इतनी कम पॉपुलेशन है क्योंकि उधर रोड ही नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है।
जैसे अरुणाचल में एक जगह है सेला पास, जहाँ पे अभी एक टनल बन रहा है, बीआरओ उस टनल को बना रहा है, बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन। वो एक टनल बनने के कारण फार ईस्ट के, North East के हमारे जो बॉर्डर एरियाज है वहाँ पे हमारे आर्मी और फोर्सेस आसानी से पहुँच सकते हैं। अदरवाइज वहाँ पे एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस जब होती है विंटर में, तब वहाँ अगर कोई बीमार होता है हमारा सोल्जर, तो उसको यहाँ लाना मुश्किल होता था, उसकी जान बचाना मुश्किल होता था, क्योंकि एक्सट्रीम वेदर के कारण चॉपर उड़ते नहीं थे, एयर एम्बुलेंस लाना मुश्किल था। अब ये एक टनल बनने के कारण हमारी एक्सेसिबिलिटी लगभग 50-60 किलोमीटर कम कर रहा है वो डिस्टेंस, और ऑल वेदर हो गया, 365 दिन हमारा आदमी पहुंच सकता है। तो the impact of infrastructure in North East is unimaginable. Suddenly the doors have opened for Northeast. Suddenly the doors of opportunities, suddenly the doors of growth has opened up for Northeast.
जैसे आपने अभी बीआरओ की बात कही, अम, इस पे कुछ आप बता सकते हैं कि रिसेंटली में कितना काम हुआ है? एंड रिसेंटली कुछ एक आई भी थी कि अ, कुछ एक्स नंबर ऑफ टनल्स बन रहे, उसमें से मेजोरिटी तो बन के रेडी भी हो गए। I am not ready with my numbers, but आप उस पर कुछ बता सकते
Border Road Organisation primarily border roads areas में रोड बनाती है, बॉर्डर एरियाज में रोड्स बनाती है। और हम सब जानते हैं हमारे देश की सॉवरेन सिक्योरिटी के लिए, हमारे आर्म फोर्सेस के मूवमेंट्स के लिए जितना बॉर्डर एरियाज में हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा, उतने हमारे आर्म फोर्सेस की capabilities to, to address to any kind of situations will increase. आज हम चाइना के बारे में बोलते हैं और हर कोई बोलता है चाइना में इतने अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर है, केवल बोल के होगा नहीं, हमें भी अपना इंफ्रास्ट्रक्चर उतना अच्छा बनाना पड़ेगा।
नहीं, पर पहले की गवर्नमेंट जो थी वो तो ये माइंडसेट रखती थी कि अगर हम उसको अंडर डेवलप रखेंगे तो वो हमारी बेटर है सिक्योरिटी के लिए, क्योंकि वो जब इधर आएंगे इंडिया में तब वो पहुंच ही नहीं पाएंगे, उनको अच्छे रोड्स नहीं मिलेंगे।
आज फॉर्चुनेटली
ये उनकी मेंटालिटी थी पहले की गवर्नमेंट्स की।
बिल्कुल थी, बिल्कुल थी, और आपने बिल्कुल सही कहा, लेकिन वही तो बदलाव इस देश में आया है, सोच का बदलाव इस देश में आया है। तो बॉर्डर तो बॉर्डर में इतनी इतना तेज़ी से काम हो रहा है, चाहे North East की अरुणाचल की बॉर्डर हो, सिक्किम की बॉर्डर हो, लेह लद्दाख की बॉर्डर हो, फ्रंटियर वेस्टर्न फ्रंटियर बॉर्डर्स हो, राजस्थान की बॉर्डर्स हो, पंजाब की बॉर्डर्स हो, इतना काम हो रहा है।
कि वो क्यों घुसेंगे, हम घुस के मारेंगे। <laughs>
जैसे आप सब लोगों ने अटल टनल का नाम सुना होगा, मनाली से आगे रोहतांग पास में लगता है। वो एक टनल बनने के कारण हमारा डिस्टेंस लगभग चालीस किलोमीटर से कम हुआ। एक कारगिल के पास जोजिला में एक टनल बन रहा है, जम्मू टू श्रीनगर लगभग पंद्रह टनल बन रहे हैं, उसमें से बारह टनल बन के रेडी है ऑलमोस्ट।
वाह वाह
और उसके कारण जम्मू से श्रीनगर हम केवल पाँच सात घंटे में पहुंच जाएंगे, जिसमें आज आठ घंटा नौ घंटा लगता है, तीन या चार घंटे में हम पहुंचेंगे। सिमिलरली जोजिला टनल जो बन रहा है, आप सब, हम सब लोगों ने, शायद आप उस समय बहुत यंग होंगे, जब कारगिल वॉर हुआ था, तो जो सबसे बड़ा कारगिल वॉर का रीज़न बना कि अगर आप वो पूरी रेंज देखेंगे, कारगिल रेंज, तो वहाँ छः महीना एक्सट्रीम कंडीशंस होती है, मतलब पचास फीट साठ फीट बर्फ होती है। द्रास करके एक जगह है, it is second most coldest inhabited place in the world, minus fifty degree तक टेम्परेचर वहां जाता है। और वहां लगभग दो सौ से ज़्यादा हमारे आउटपोस्ट है, वहां पे छः महीना सोल्जर्स को रुकना इम्पॉसिबल है। तो दो देशों के बीच में एक अंडरस्टैंडिंग थी कि जैसे ही एक्सट्रीम विंटर शुरू होगा, दोनों देश अपने वो पोस्ट छोड़ के अपने अपने जगह पर नीचे आएंगे। हमारे लोग भी आते थे, उनके लोग भी आते थे। कारगिल युद्ध के समय क्या हुआ, उस विंटर में पाकिस्तान के सोल्जर्स ने वो पोस्ट को ऑक्यूपाई करके रखा और टेररिस्ट को अंदर आने का मौका दिया। हमारे इतने सोल्जर्स मारे गए, इतने अधिकारी मारे गए। वो जो कारगिल में एक द्रास के पहले एक जगह थी जहां का नेशनल हाईवे पाकिस्तान के सोल्जर्स को डायरेक्ट उनके विजिबिलिटी में था, तो एक रात में हमारे सोल्जर्स को एक ऊंची वॉल बनानी पड़ी, जिसके कारण हमारी मूवमेंट आसान हो पाई सोल्जर्स की, व्हीकल्स की, मूवमेंट्स की। उसके बाद साल भर हमारे सोल्जर्स को हम उस पोस्ट पे रखने लगे। अब जब साल भर एक्सट्रीम वेदर में सोल्जर्स को रुकना है तो हमारे आर्मी को सारे रिसोर्सेस वहां चाहिए, कपड़े से लेकर, बैटरी से लेकर, फूड से लेकर, फ्यूल से लेकर, मेडिसिन से लेकर, हर चीज चाहिए, साबुन, तेल, शैम्पू से लेकर हर चीज चाहिए। अब वो छः महीने के लिए आर्म फोर्सेस को स्टोर करना पड़ता है। Imagine the amount of pressure on the inventory. तो चार पांच महीने तक आर्मी केवल, फोर्सेस केवल विंटर, एक्सट्रीम विंटर के लिए स्टोरेज का काम करती है। इन सब से बचना है तो हमें ऑल वेदर तीन सौ पैंसठ दिन का सड़क चाहिए। तो जो जोजिला टनल बन रहा है, ये एशिया का सबसे लंबा पहला बाई डायरेक्शनल टनल है, साढ़े तेरह किलोमीटर का। और उस टनल के ऊपर लगभग डेढ़ सौ फीट की बर्फ रहने वाली है।
वाह
और it is a Hundred most avalanche prone area in the world, उसमें से ये टनल जा रहा है।
तो उधर बनाया भी कैसे?
तो वहाँ टनल बनाना अपने आप में एक इंजीनियरिंग मार्वल है।
एब्सोल्युटली,
वहाँ उतने एवलांचेस प्रोन एरिया में हमारे लेबर्स को, वर्कर्स को, इंजीनियर्स को काम करना अपने आप में बहुत एक्सट्रीम, अ, एक्सपीरियंस है। लेकिन ऐसा टनल बन रहा है और वो टनल बनने के बाद में हमारे देश के सोल्जर्स के लिए हर प्रकार की सुविधा, हमारे फोर्सेस के लिए हर प्रकार की capability to combat if required, to respond to any situation इतनी एफिशिएंट हो जाएगी, तो हमारे देश के सॉवरेनिटी के लिए इसकी सबकी जरूरत है। और I can go on listing you n number of such projects, whether it is North East, whether it is Jammu Kashmir, whether it is Leh, whether it is Ladakh.
absolutely,
आज भी दुनिया का हाईएस्ट मोटरेबल रोड हमारे देश में बना है।
हाँ जी। इनफैक्ट उसको भी बीट करके जो भी बन रहा है जिसकी हाँ उस पर अभी वो आई थिंक उसका
खारदुंगला के ऊपर हम गए, 16,000 फीट पे अब पहुंच गए। Khardungla was 13,000 feet, now it's 16,000 feet is the highest motorable road.
Yes अभी रिसेंटली उसका yes, let's move on to last two questions.
जी जी, इनॉग्रेशन हुआ।
I think थोड़ा टाइम वैसा है। Um, हम सुनते आ रहे हैं uh, पिछले एक साल से गति शक्ति के बारे में। गति शक्ति के बारे में थोड़ा कुछ बता सकते हैं आप?
नहीं, बिल्कुल। अ, माननीय प्रधानमंत्री जी ने पीएम गति शक्ति योजना के तहत इंफ्रास्ट्रक्चर में हम देख रहे हैं बहुत देश में काम हो रहा है, चाहे वो हाईवेज हो, रेलवेज हो, एयरपोर्ट्स हो, पोर्ट्स हो। जैसे 2014 तक हमारे देश में 76 एयरपोर्ट्स थे, आज हमारे देश में 150 एयरपोर्ट बन गए हैं। हमारे देश में लगभग entire electric railway line has been electrified. तो ऐसे बहुत काम हर क्षेत्र में हो रहा है। लेकिन हम सब लोग जैसे देखते हैं और खास करके शहरों में भी हम देखते हैं, we need a better integration of infrastructure planning और बेटर कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत है विद इन दी डिपार्टमेंट्स। नहीं तो जैसे मुंबई जैसे शहर में हम एक्सपीरियंस करते हैं, हम सड़क बनता है, दूसरे दिन कोई केबल डालने के लिए खोद के जाता है। तो इस प्रकार के चैलेंजेस को और एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करता हुआ इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारे देश में रिसोर्सेज क्रंच तो हमेशा रहेगा और 140 बिलियन पॉपुलेशन के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना is not a joke. Amount of money that will require to give facilities to everybody is huge, humongous. दुनिया में किसी के पास इतना नहीं है। तो हमारे एग्जिस्टिंग बैंडविड्थ में, रिसोर्सेज में हमें बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर देना है, तो बेटर कोऑर्डिनेटेड इंटीग्रेटेड प्लानिंग के साथ एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हुए अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं तो हमारी एफिशिएंसी इंप्रूव होगी। और उसी उद्देश्य से प्रधानमंत्री जी ने प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना बनाया है। उससे दो बातें होगी, एक तो बेटर कोऑर्डिनेशन होगा, बेटर प्लानिंग होगा और बेटर फास्टर इंप्लीमेंटेशन होगा, क्योंकि डिसीजन मेकिंग फास्ट ट्रैक होगा, एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन कोऑर्डिनेशन अच्छा होगा, जिसके कारण इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा बनेगा।
और स्पेशली हमेशा जैसे मुंबई में कहीं ना कहीं जगह पे मेजर रोड्स पे खुदाई चलती रहती है, क्योंकि आज अगर जियो लगाएगा तो नेक्स्ट दिन एयरटेल आके खोदेगा, फिर एम टी एन एल करेगा, मतलब वो
चलती रहती है। अब जैसे नेशनल हाईवे के अलोंग ऐसे यूटिलिटी कॉरिडोर्स बना रहे हैं ताकि इस प्रकार के लाइन वगैरह डालने के लिए खोदने की जरूरत ना पड़ेगी।
हाँ जी,
नेशनल हाईवे एक यूटिलिटी कॉरिडोर बनाता है जिसमें कम्युनिकेशन कॉरिडोर बनाता है, जिसमें आप अपनी केबल डाल सकते हो एग्जिस्टिंग कॉरिडोर में, and national highway charges companies for that, so it is additional source of revenue for national highway.
Yes,
So You can always convert challenges into opportunities.
जैसे अभी मैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन पे जा ही रहा हूँ, ग्रीन एनर्जी एंड जैसे गडकरी जी बहुत ओपनली कहते हैं कि उन्होंने कचरा इतना यूज़ कर लिया रोड बनाने में कि बहुत जगहों पे कचरा ही नहीं मिल रहा उनको जैसा क्वालिटी का कचरा चाहिए। तो इसी के साथ मुझे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन्होंने बहुत ज़्यादा हाइप किया है गडकरी जी ने कि अभी, अ, उनको पेट्रोल और डीजल को, अ, के ऊपर डिपेंडेंसी हटानी है, इम्पोर्ट हटानी है, क्योंकि वो इंडिया के ऊपर बहुत बड़ा भार है। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, बायोफ्यूल्स जिसमें बायो एथेनॉल आ गया पेट्रोल कार के लिए और बायोडीजल डीजल के लिए। फिर एक है green hydrogen fuel cell cars, और, अ, जो अभी री-, जो मेरे ख्याल से थोड़ा सा टाइम है उसको फिर भी एक मास प्रोडक्शन में आने के लिए, बट जो बहुत ही पास है वो है फ्लेक्स इंजन। तो ये सारी चीज़ें, क्योंकि मैंने इनके इंट्रोडक्शन में ही स्किप कर दिया, he is also a consultant for, uh, green energy and, uh, capabilities around it, and also, um, deputy director रह चुके हैं, uh, आप, uh, फिक्की के। फिक्की इज़ आई थिंक मैंने किधर लिखा हुआ है, Yes, uh, काफ़ी लंबा नाम है तो यस।
Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry.
सो इसके साथ क्योंकि because you have seen the industry side, um, now you have also seen the ministry side, ये जो हमारी एम्बिशंस है towards green, because you are also green consult, green energy consultant, अब ये तीनों का मिक्स लगा के हमें बताइए कि ये कितना रियल है और कितना पास है और दूर है, ये रियलिटी है।
नहीं, आपने बिल्कुल सही कहा। सी, आज पूरी दुनिया में सबसे बड़ा चैलेंज है पोल्यूशन का।
हाँ जी,
आज ग्रीन एनर्जी हमारा चॉइस नहीं है, लग्जरी नहीं है, हमारी मजबूरी है, हमारा कंपल्शन है। If not today, if we don't change and accept it, probably nature will change us. So green energy ये हमारी, अ, आज की, अ, मजबूरी है और better the earlier we do it, better for our everybody's future. Green house gases, carbon emission हम दुनिया भर में आज देखते हैं। साथ ही साथ हमारे सामने चैलेंज है क्योंकि डेवलप्ड नेशंस ने सब चीज़ें करने के बाद आज वो कन्वर्ट कर रहे हैं। हमारे पास चैलेंज है कि हमें अपना देश के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनाना है, हमारे लोगों के लिए अपॉर्चुनिटीज़ भी क्रिएट करना है, लेकिन इकोलॉजिकल बैलेंस भी बनाना है। मैं लगभग 2002 से गडकरी जी लगातार ग्रीन फ्यूल्स के बारे में, बायोफ्यूल्स के बारे में, इथेनॉल के बारे में बोल रहे हैं। इथेनॉल बनता है शुगर से और, अ, अ, ग्रेन से, और आज लगभग 12% इथेनॉल पेट्रोल में मिक्स ब्लेंड होता है और उसके कारण 12% हमारा फ्यूल, रिडक्शन हुआ, पेट्रोल का कंजम्पशन रिड्यूस हुआ, हमारा इंपोर्ट रिड्यूस हुआ।
हाँ जी,
तो हमारी एनर्जी सिक्योरिटी के लिए any import is very difficult, very taxing. तो जितना हमारा एनर्जी हम सिक्योर करना चाहते हैं उतना हमारा इंपोर्ट हमें कम करना पड़ेगा। साथ ही साथ ये इथेनॉल सारे बना रहे हैं किसान, क्योंकि वो शुगर से बनेगा, शुगर केन से बनेगा या ग्रेन से बनेगा। तो हमारे किसानों की आमदनी अगर हमें बढ़ानी है तो खेती में हमें उसकी वाइबिलिटी लाना होगा। सो खेती को डाइवर्सिफाई करके उसकी ज़्यादा यील्डिंग, ज़्यादा कैश क्रॉप्स को, जिसमें ज़्यादा लोगों को मुआवजा मिले, लोगों को ज़्यादा आमदनी हो, किसानों को, ऐसे क्रॉप्स लाने पड़ेंगे। तो अगर हम इससे फ्यूल और एनर्जी बनाते हैं तो we will add so much of value to the agriculture.
और ऊपर से वो जो पराली जलाते हैं तो बायो सीएनजी बन
वो पोल्यूशन कम होगा, बायो सीएनजी बन सकता है। तो आज बायोमास से और बायो बेस्ड चीज़ों से इथेनॉल बनता है, बायोडीजल, आज डीजल में इथेनॉल ब्लेंड करने की बात हो रही है, उसके एक्सपेरिमेंट चल रहे हैं।
अच्छा।
सीएनजी बन सकता है जिसके कारण पोल्यूशन कम होगा। और अगर आप देखेंगे तो nature is the best teacher. Nature में हर चीज़ का एक साइकिल है। Anything that is produced by nature goes back to nature. और हम सस्टेनेबल लाइफस्टाइल किसको कहते हैं? Reduce, recycle, reuse, that is sustainability.
हाँ जी।
तो इससे अच्छा सस्टेनेबिलिटी का मॉडल क्या हो सकता है कि हम किसान खेती में पैदा करेंगे, उससे फ्यूल बनाएंगे और दोबारा हम खेत में ले जाएंगे।
हाँ जी।
इससे सस्टेनेबल मॉडल कुछ हो नहीं सकता। और ये अगर हमारे देश के किसानों के लिए एडिशनल अपॉर्चुनिटीज पैदा करता है तो मुझे लगा इससे ज़्यादा एफिशिएंसी किसी और चीज़ में हो नहीं सकती है। बिल्कुल आपने सही कहा, इथेनॉल हमारे देश में ब्लेंड हो रहा है, बायो सीएनजी और एलएनजी और सीएनजी पे बहुत सारा काम हो रहा है, electric buses, electric two wheelers, electric cars आज सब जगह शहरों में हर जगह दिखने को मिलता है। In fact electric two wheeler India has become the biggest producer in the world. तो ये इतना बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन बहुत तेज़ी से हमारे देश में हो रहा है। हाइड्रोजन बसेस, अब हाइड्रोजन फ्यूल सेल बसेस आए हैं, ग्रीन हाइड्रोजन बनाने की बात हो रही है। जब तक ग्रीन हाइड्रोजन की कॉस्ट कॉम्पिटिटिव नहीं होती तब तक ब्राउन हाइड्रोजन के माध्यम से चलने की बात हो रही है।
ओके।
मरीन इंजन्स के लिए मिथेनॉल की बात हो रही है। और ये सब हो रहा है हमारे देश में, इसका शुरू हुआ है। और इसका सीधा इम्पैक्ट हमारे देश में कई सारे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ पैदा करना, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ पैदा करना और पोल्यूशन को कम करना, सस्टेनेबिलिटी की तरफ, नेचर की तरफ हमारे लाइफस्टाइल को ले जाना। प्रधानमंत्री ने हमेशा कहा है कि लाइफस्टाइल फॉर नेचर की तरफ हमें जाना पड़ेगा और ये सारी बातें उस तरफ हमें ले जाता है। तो इसलिए green fuel is not our choice, colouring our fuel green is our necessity.
और अ, इंडिया के लिए एक और एंगल से बहुत इंपॉर्टेंट आता है क्योंकि आपने इम्पोर्ट कहा, वो जब हमारी सबसे बड़ी डिपेंडेंसी जो दूसरे देशों पे है, क्योंकि इस
बिल्कुल, हमारा 16 लाख करोड़ का क्रूड ऑयल इंपोर्ट है।
यस।
इमेजिन करिए कितना बड़ा बर्डन हमारी इकोनॉमी पे है।
मोमेंट अगर हम ये import twenty percent, thirty percent, thirty five percent, forty percent कर सकते हैं। आज फ्लेक्सी फ्यूल इंजन कार आई है, अभी अभी रिसेंटली टोयोटा ने एक कार लॉन्च की, माननीय गडकरी जी ने ही उसका इनॉग्रेशन किया।
और वो खुद उसमें चला
वो हंड्रेड परसेंट, वो हंड्रेड परसेंट इथेनॉल पर चल सकती है या हंड्रेड परसेंट पेट्रोल पे चल सकती है, और वो हाइब्रिड है। सो मोशन में उसकी बैटरी चार्ज होती है, उससे फ्यूल एफिशिएंसी बढ़ती है।
वाह।
तो ऐसी बहुत चीज़ें होने की आवश्यकता है देश में। हमारा देश इतना बड़ा है कि इसमें हर प्रकार के एक्सपेरिमेंट की जगह है, और ऐसे hundreds of hands will have to come together, hundreds of experiments will have to come together to make sure that India progresses and India becomes the country to reckon with in the world.
क्योंकि आप फिक्की साइड से जो मैंने क्वेश्चन के बिल्डअप में कहा, इंडस्ट्री साइड इसको कितना एम्ब्रेस कर रही है, और बिकॉज ये भी कोई एक इंडस्ट्री बना रही है, डेवलप कर रही है, तो ये रियलिटी कितनी दूर है green hydrogen and flexi engine at a mass level?
नहीं, आ गया है, इट्स ऑलरेडी अवेलेबल।
क्योंकि हाइड्रोजन का मूवमेंट का एक सबसे बड़ा इशू है कि उसका
चैलेंज है वो टेक्नोलॉजी ग्लोबली इंप्रूव हो रही है। As you rightly said, industry और businesses always works with opportunities that bring in. तो जैसे ही हमने ट्वेल्व परसेंट ब्लेंडिंग शुरू किया इथेनॉल का हमारे देश ने, तो सडनली इथेनॉल मैन्युफैक्चरिंग बहुत बढ़ गई। जितने शुगर फैक्ट्रीज थे वहाँ लोगों ने इथेनॉल प्लांट डाला। So business will always look at opportunity, industry will always look at economic opportunity. तो सरकार का काम होता है एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना, ऐसा एक पॉलिसी एनवायरनमेंट क्रिएट करना जहां बिजनेस उन अपॉर्चुनिटीज का फायदा लेकर देश में इकोनॉमिक वैल्यू क्रिएट करे, वेल्थ क्रिएट करे, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करे, इन्वेस्टमेंट ले आए। तो मुझे लगता है वो बहुत तेजी से इस देश में हो रहा है। फ्लेक्सी फ्यूल्स आ रहे हैं, आज दो सौ से ज़्यादा ग्रेन बेस्ड इथेनॉल प्लांट लग रहे हैं, आज ढाई सौ से ज़्यादा बायोमास से सीएनजी बनाने के प्लांट लग रहे हैं, आज बायोमास से बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक बनाने की टेक्नोलॉजीज आ गई है। तो technology will continuously evolve, but ये चिकन एग सिचुएशन हमेशा रहता है। सरकार का काम होता है कि इस इनिशिएटिव में लोगों को इंसेंटिवाइज करे, प्रमोट करे, एक पॉलिसी एनवायरनमेंट करे और अपना एक पंद्रह साल का, बीस साल का, पच्चीस साल का एक पॉजिटिव रोड मैप लोगों के सामने रखेंगे। इंडस्ट्री का ज़रूरत होती है कि अगर सरकार का क्लियरिटी के साथ रोड मैप अगर उनके सामने रखा होता है तो they are, uh, entrepreneurs, they will grab the opportunities, they will get benefited from the opportunity. लेकिन हमारे देश में अगर एंटरप्रेन्योर्स अपॉर्चुनिटीज को ग्रैब करते और उसका फायदा उठाते तो देश में इकोनॉमिक वैल्यू क्रिएट होगी और देश का फायदा होगा।
एब्सोल्युटली um, बहुत ज़्यादा, स्पेशली एंटरप्रेन्योर्स लाइक मेरे एज के, हमारे जनरेशन के, um, जैसे हमें अभी मिलिट्री सेक्टर में भी दिख रहा है और इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में दिख रहा है, आईटी सेक्टर में दिख रहा है, um, और इंडिया की जो भी इकोनॉमिक फॉरकास्ट है, आई होप कि ये कंटिन्यू है और uh, हमारी जो एंटरप्रेन्योर्स की जो इसमें एक भागीदारी है, वो काफ़ी अच्छी लेवल पर है और गवर्नमेंट ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा रोल प्ले करती है। इसी के साथ आ, मैं अपने क्वेश्चंस का विराम देता हूँ। आपको कुछ कहना है?
मैं अंत में इतना ही कहना चाहूँगा, आपने जैसे कहा बिल्कुल सही बात है, हमारा देश बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, इसलिए मैं केवल इतना कहना चाहता हूँ, we all should be rest assured. देखिए, पिछले नौ दस साल में और पिछले पचहत्तर साल में लगातार देश आगे बढ़ रहा है। पिछले दस साल में उस pace of development has been phenomenal. आज हम देश दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बनने की तरफ जा रहे हैं। We are fastest growing economy in the world. सबसे ज़्यादा एफ डी आई इन्वेस्टमेंट हमारे देश में आता है, सबसे तेज़ी से इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा बन रहा है। अभी अभी रिसेंटली जी ट्वेंटी हमारे देश में हुआ, दुनिया ने हमारे आ, आ, अपनी काबिलियत का लोहा माना है। दुनिया भर में हमारे इंडियन ओरिजिन के लोग अपनी पहचान बना रहे हैं, वहाँ अपना काम कर रहे हैं। इसलिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने जैसे वो वाक्य यूज़ किया था, इंडियाज टाइम हैज़ अराइव्ड, तो I think we should all believe and be rest assured that India's time has arrived and we all should work together to ensure that India becomes a global super power in our own lifetime.
Yes definitely बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्योंकि हम जो मेहनत कर रहे हैं वो उसका अगर हमें फल भोगना है।
जैसे प्रधानमंत्री ने कहा कि ये अमृत काल में हमें देश को विकसित देश बनाना है, and I think it is very much possible.
Yes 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 definitely specially जो अभी लोगों का बिलीफ आ चुका है that is I think going to make it possible और जो हमें लग रहा है I think उससे पहले ही हो सकता है। तो क्यों नहीं हम कोशिश करें कि वो टारगेट को पहले अचीव करें। उसी के साथ uh, जैसे आज हमने सुना इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में इसलिए आज टॉपिक मैंने लिया। ऑब्वियसली वैभव जी आज अवेलेबल थे और ये अपॉर्चुनिटी मैं जाने नहीं देता बट इंफ्रास्ट्रक्चर एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पे गवर्नमेंट डायरेक्टली पब्लिक में स्पेंड करता है और उसका जो मल्टीप्लायर इफेक्ट होता है इकोनॉमी पे वो सबसे ज़्यादा इजीली दिखता है। और इंफ्रास्ट्रक्चर सिर्फ इकोनॉमिकली नहीं, जो गवर्नमेंट स्पेंड के थ्रू मैं बात कर रहा हूँ वो नहीं, बल्कि जो उसके बाद में जो ईज़ ऑफ लाइफ हो जाती है, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस और ट्रैवलिंग और एनीथिंग लॉजिस्टिक्स, वो इतनी इम्प्रूव हो जाती है और उसके वजह से आपको जो चीज़ें दिखती नहीं है, जो हिडन होती है, बिहाइंड द सीन्स होती है, वो बहुत ही ज़्यादा आपको एक मल्टीप्लायर इफेक्ट देती है। तो आज हमें लग रहा होगा कि मे बी सेवन एट परसेंट से ही इंडिया बढ़ रही है, बट आपको सून दिखेगा कि ये टेन फिफ्टीन परसेंट कब बढ़ गया, ये पता ही नहीं चलेगा। और उसी के साथ thank you so much Vaibhav ji, आपने आज हमें टाइम दिया, बहुत ही मज़ा आया आपसे बात करके।
Thank you, thank you Satvik, आपने मुझे बुलाया, मुझे बहुत मज़ा आया आपसे बात करके और मैं आपके सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। और आप सात्विक का podcast देखते हैं, ऐसे ही देखते रहिए। He is a very energetic and very enthusiastic guy और आपको ऐसे नए नए एपिसोड लेके, I am sure लेके सात्विक बार बार आते रहेंगे आपके पास।
Hopefully and keep supporting us. जय हिंद।
जय हिंद, थैंक यू.